हाई एवरिवन तो पानी पूरी पैलेट्स बनाने के लिए हम लोगों ने ले लिया है एक बोल और पूल में हम लेंगे किसी भी एक कप से नाप करके आपको लेना है एक कप लेंगे हम यहां पर गहों का आटा मेजरमेंट बहुत ज़रूरी है इस रेसिपी के लिए ता ध्या करके लिए सूजी जो है वह बारिक लेनी है मोटी सूजी हो आप सो ग्राइन करके यहां पर यूज कर सकते हैं साथ हम इसमें डाल दिया थोड़ा सर नमक यह आप इसको स्किप कर सकते हैं अब यहां पर देखिए अब जिसा कप से हमने आटा लिया था यहां काटा लिया था यह पर देखिए पानी हमारा काफी अच्छे से गर्म हो गया है अब गैस की फिलिम को पहले हम बंद कर देंगे और इस पानी में से एक कप पानी हम लोग अलग से निकाल लेंगे यानि कि हमें गरम पानी निकाल कर रखना है पहले हम एक कप पानी यूज करेंगे जरुत है जो हमने आठे का मिक्ष데 बना कि रखा था वो सब यी Acts 5 क्रनि में देंगे टेंगे लो कर देंगे क्यूंकि आटा डालते है एक भुण से गारा होणा स्टार्ट हो जाएगा तो में को यहा पर रखना जरूरी है और सभी आठो को हम अच्छे से मिक्स करेंगे स्पाशिला की यहां पर measurement बहुत ज़रूरी है कोई भी कम यह जादा आप ना करें और वीडियो को ध्यान से देखें क्योंकि इसमें बहुत सारी tips and tricks और secret भी है जो आपको आगे पता चलेंगे अब यहां पर हम इसमें डाल रहे हैं आदा चोटा चमच जितना बेकिंग पाउडर नाप करी ही आपको लेना है और चोटा चोटा चमच लेना है बेकिंग सोड़ा दो में से कोई भी चीज जादा या कम नहीं होनी चाहिए तो रेसीपी पर्फेक्ट आपकी नहीं बन अगर आपको धहां पक्याव आपके अपको ब्रगाना है कि आपको और यहां आपको ही द्हादा आपको दो लगार रहना है वह क्षळसा और गीली होने जैसे लगए घृचिया पापड बनाते उसके जैसे हम आटा लगाते हैं लगबग वैसा ही आटा इसका भी होता है तो आप इस चीज का ध्यान रखेगा थोड़ा थोड़ा पानी डाले और इसको मिक्स करते जाए आटे को एकदम सॉफ्ट लगाना बहुत ज़रूरी है फ्लेम को एकदम लो रखें तो यहां पर हमने पानी करके इसमें आट कर दें या फिर आपको देर का पानी भी लग सकता है तो यह पूरी तरह से डिपैंड करता है आपकी आटे की कॉलिटी पर लेकिन आटा आटा आपको एकदम सॉफ्ट रखना है एकदम गीला गीला साही वह आटा होना चाहिए डगकर इसको बंद करके रख हमारे ले बहुत मुच्किल हो जाएगा हैंडल करना तो गरम आते को ही आप इस तरीके से मिसलते हुए सॉफ़ और चिकना कर लेंगे तो बस इसको मुच्टे रहे और चिकना कर ते रहे 5 जैसे जैसे रह तंडा होता जाए गया तो यह देखिए अखिना हो गया ही ब्लkUL तो आप पूरा जरूर देखिएगा तो तभी आपकी अच्छी से पाने पूरी बन पाएंगी तो छोटे-चोटे से हम लोग इसमें से पेडे बिना करके रख लेते हैं अब यहां पर देखे हमने सारे यह पेडे बिना लिये हैं बाकी पेडे धकर रख देंगे और एक पेडे देखने लगे तो बीच बीच में वहीं अब दियार करना इए इस तरह से बेलका उन्हें तक लिया है दूसरे पेड़ा लेंगे और दूसरे बेडे को भी सेम इसी तरी के थोड़ा सा तो आपकी पानी ठांग से नहीं बन पाएगे फिर आपकी पानी पूरी भनी नहीं थे थोड़ी छोटी रहे गए तोप से बढ़ा लेते हैं और यह देखिए हमने दोनों को लगबग बराबर सा कर लिया है इसके हुछ बीच बहीं नहीं लगाना है इसको हलक बूज़ा है इसको बेल एक दम पतला सा बेल का तियार कर लेकिन है रोटी से थोड़ा हमारा ला चाहिए ऐसा जब भी चिपकने लगे दोनों सेड़े पर मैदा लगा दीजिए और उसको बेलते जाएगे क्योंकि थोड़ा चिपचिपा होता है आटा तो वह चिपकने लगता है तो बस इस तरह केसे हम इसको चारो तरफ से फैलाते हुए थोड़ा बड़ा सा कर लेंगे और ध्यान रखे से चोटे बना रही हुए हूं कुछ बड़े साइस के भी बनाओंगी तो बस इस तरह के से कट कर लेते हैं और यह जो हमारा अधम्नेवरा पानीपूरी पैलेट्स कट कर के तयार हो गई है यह देखे इसको इसको निकाले थैं हम लो तो यह देखिये हमने सारी हिस तरह से ब एक दो घंटे कि लबस को धूब जरूर लगा लेनी तो आप अंखे के वबीस को सुखा सकते है चले चलिए बाद नहीं को देखते है यहां देखिए आप दूखने के बाद में हमारी पूरी पैलेट चिप्स बंगर के तयार हो चुकी है यह हमारी homemade है और यहां पर दूसी सेट जो आप देख रहे हैं यह हमारी market वाली देखे बिलकु लिग जैसी लग रही है color में थोड़ा difference है क्योंकि market में corn starch का भी यूज किया जाता है corn flour का भी यूज करते हैं इसके color में इतना सा difference है बाकि आपको texture में कोई डिफरेंस नहीं लगेगा एकदम परफेक्ट है आप तो सुझी के जगे काउन स्टार्च यूज कर सकते हैं लिकिन quantity थोड़ी सी कम करनी पड़ेगी बाकि आपको flavor और taste बिलकुल वैसा ही मिलेगा तो चली में आपको इनको फ्र पैलेट और इनको इस तरह से हम हिलाते रहेंगे थोड़ा थोड़ा से टर्न करते रहेंगे और यह दीरे-दीरे फूलन स्टार्ट हो जाएंगी बस आपको द्याहर नकना है पानी पूरी अच्छे से सूख जानी चाहिए बिलकुल ड्राय हो जानी चाहिए और आता हमारा तो वह नहीं फूल पाती है इसी तरह के से हम और भी पानी पूरी फ्राय कर लेते हैं तो बस आपको बस पनाते ताइम इसी चीज़ का ध्यान अखना है आता सॉफ्ट लगाईएगा बेल ताइम ध्यान रखेगा बहुजाता प्रेशर ना दे और अच्छे से ड्राय कर ले उसके बाद में आप इनको फ्राय करें और आपको रिजर्ट एकदम पर्फेक्ट ऐसा ही मिलेगा तो यहां देखिए हमने अपने ये पानी पूरी फ्राय कर ली है और इक पानी पूरी में आपको तोड़ कर दिखाती हूं कि इसका टेक्चर एकदम मार्केट जैसा है या न आपको आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कॉमें करके जरूर बताईए का दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेर सब्सक्राइब कोई भी कन्फूजन हो तो मुझे कॉमें करके पूछ सकते हैं आपके हर कॉमें कर प्लाइम मैं करी देती हूं तो फिर से मेलेंग की अपने अस्पा साफसाइब की अगा तब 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 के लिबाइ थैंक यू